अब कभी नहीं छूटेंगे आपके फेवरेट इवी शोज जी फाइब के साथ बिल्कुल फ्री बाप को याद कि हम तो रोज याद करते हैं पापा तुम्हें पैर में जो है ना भावरी भाई है पिकते नहीं हो जो सब जगें इते उते घुमते रहते हो बाव यशी बात ने इस बात यह एज बार के आदन मजबोरी थी कह अँ अँ ठेके मिटिका रहा था आचानेक से रेट पड़ गई बिना बात के अलब दोछाल दिन के लिए अंडर ग्राउन होना पड़ा यह बैठो पापा बैठो पापा बैठो पाँ आप पापा पश्या ए तो दोड़ा दोड़ा के शेर को मारो अतो वो कहानी तो बेट अच्छी तरह से याद है हाँ पाप आमे जाही कन्फर्म करनो है कि तुमने खाली बच्मन में तरकाने के लाने बता अतो कि जामे कोई सक चाही भी है शेर के शिकार वाली बात में अरे नानालला मैंने बिल्कुल सही का था हुआ यू एक बार बंदुक लेके मैं जंगल में गोसा हाँ एक शेर जो है मेरे पिछे पड़ गया और वो नजदिक आया मेरा उसको लगा कि मैं डर के पिछे हट जाँगा लेकिन मैं जो ठरह तेरा बाप वही पारा कड़के ख़ा रहा मजाले को यहां से वहां ही ला दी है फिर तुमने शेर को गोली मार दी पकड़ ले और रुटके हाथ पर बांग तो पिड़ में टांग जल रहा अब जाँ जाने को अई भाईया पापा आप में जाशेर पे शेर वाली बात पी अकीन नहीं हो रहा लेकिन बोड़े ते सचाही हो अरे बेटा जवानी में तो लोग मुझे ब्यूटी विट बैन कहते थे मेरा मतलब है कि लोग मुझे शुपरमेन विट बैन कहते थे बढ़ना चाहिए बेटा बहाद्दूर बाप की बेटी हो और हमारे खांदान में मतलब तो हमारे बाप दादा पर दादा सब के सब निडर और साहसी थे पापा हमें जाई बात ना कुछ लोग उनको समझा नहीं है अरे भाई किसकी शामत आई है जो हम पे शक कर रहा है हो चलो चलो पहले तुम फ्रेश हो जाओ हम तुम्हाई लाने गरम गरम चाय बनाते फिर बताते हैं ठीक ठीक बात बताओ पापा हाहा हाहा हा हाहा हाहा हा हाहा हा घालो हम भी पेस अबरें से तेरों इंतजार कर रहे हैं देर ना ये फून होगा, कभा ही चेंज होगा, किना होगा बैटरी गई फिर से चार्ज करें, फिर बात करते हैं